Bihar के पूर्व उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav की पार्टी राजद ने Bihar की 23 लोकसभा सीटों के लिए अपने उम्मीदवार के नाम का ऐलान कर दिया है। अपने आप को A2Z की पार्टी कहे जाने वाली, यानी कि सभी जाति एवं सभी धर्म की पार्टी कहने वाली RJD ने किस प्रकार से भेदभाव किया है वो भी इस रिपोर्ट में हम बताने वाले हैं। और जब RJD के उम्मीदवारों के नाम आप जानेंगे तब आप हैरान रह जाएंगे। और आपको एक जानकारी और देते चले कि RJD के पंचानवे प्रतिशत उम्मीदवारों के ऊपर आपराधिक मामले पहले से दर्ज है, यानी कि इनका आपराधिक इतिहास रहा है। तो चलिए इस पाँच से आठ मिनट की रिपोर्ट में जानते हैं कि RJD ने किन किन लोगों को अपना उम्मीदवार बनाया है और इनके ऊपर कितने भ्रष्टाचार के, कितने अपराध के मामले दर्ज हैं। वहीं इसके साथ साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि RJD ने किस जाति, किस धर्म को तरजीह दी है और अपने आप को A2Z की पार्टी कहती है। नमस्कार, मैं prince kumar singh और आप देख रहे हैं Positive India. अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, हमारे फेसबुक पेज को फॉलो नहीं किया है तो अभी कर लीजिए, और जो लोग ऑलरेडी कर चुके हैं उन तमाम लोग को सहृदय धन्यवाद। अब वापस आते हैं अपनी खबर पर। दरअसल Bihar में सीट बंटवारे के बाद RJD के खाते में 26 सीटें गई थी, लेकिन RJD ने अपने कोटे से तीन सीटें मुकेश सहनी को दे दी और वैसी वैसी सीटें दी गई है जो कि मुकेश सहनी कभी जीत नहीं पाएंगे। गोपालगंज सीट दी गई है, झंझारपुर सीट दी गई है और गोपालगंज का इतिहास रहा है कि वहां से BJP का ही उम्मीदवार जीतता रहा है, यानी कि RJD को जो सीट कमजोर लगी वही सीट उसने मुकेश सहनी को दे दी और मुकेश सहनी भी काफी खुश नजर आ रहे हैं। और RJD के खाते में अभी तेईस सीट है, जिसमें से बाईस सीटों के उम्मीदवार का ऐलान RJD ने कर दिया है और तेईसवां सीट सिवान को अभी पेंडिंग में रखा गया है और सिवान से अभी तक RJD ने अपने उम्मीदवार के नाम का ऐलान नहीं किया है। तो चलिए जानते हैं कि वो बाईस उम्मीदवार कौन है जो कि RJD के टिकट पर चुनाव लड़ने जा रहे हैं। और सबसे बड़ी बात तो यह है कि इनका आप जरा टाइटल देखिएगा, इनका आपराधिक इतिहास देखिएगा, तब आपको पता चलेगा कि आखिर जंगल राज से इन लोगों का कैसा याराना है। सबसे पहले आपको बताते चले कि लालू प्रसाद यादव जी ने सबसे पहले अपनी बेटी रोहिणी आचार्य जी को और मीसा भारती जी को टिकट देने का काम किया, यानी कि अपने परिवार की दो बेटियों को सिंबल दे दिया ताकि ये जीत करके लोकसभा पहुंच सके। दो बेटे तो खैर विधानसभा में पहले से पहुंचे हुए हैं। महागठबंधन में सीट बंटवारे के बाद RJD के खाते में चालीस में से छब्बीस सीटें आई थी, जिसमें से तीन सीटें मुकेश सहनी को तोहफे में दे दी गई। उसके बाद लंबे इंतजार के बाद RJD ने अपने बाईस उम्मीदवारों के नामों का ऐलान कर दिया है।
इसमें से आठ यादव उम्मीदवार हैं और दो मुसलमान हैं, यानी कि 22 उम्मीदवारों में से आठ यादव को टिकट दिया गया है और दो मुसलमान को दिया गया है। अब इस पर मुस्लिम समुदाय भड़का हुआ है कि जब आप कहते हैं कि जिसकी जितनी हिस्सेदारी उसकी उतनी भागीदारी, तो यादव की जनसंख्या अगर Bihar में चौदह प्रतिशत है तो चौदह प्रतिशत को ही देना चाहिए था, लेकिन इन लोगों ने जो टिकट दिया है वो चालीस प्रतिशत टिकट जो है यादवों को दिया है। यानी कि आप कह सकते हैं कि इनके खाते में जो सीटें गई है उसमें से आधा सीटें लगभग यादवों को दी गई है और इससे मुस्लिम समुदाय भड़का हुआ है। वहीं आपको बताते चले कि बांका से जयप्रकाश यादव को टिकट दिया गया है, दरभंगा से ललित यादव को टिकट दिया गया है, वहीं पाटलिपुत्रा से डॉक्टर मीसा भारती जो कि लालू प्रसाद यादव जी की बड़ी बेटी हैं उनको टिकट दिया गया है। सारण से रोहिणी आचार्य को टिकट दिया गया है जिन्होंने अपने पिता को किडनी डोनेट की थी और लगता है कि लालू प्रसाद यादव अपनी बेटी के एहसान का कर्ज उतारना चाहते हैं, तभी तो सीधे रोहिणी दीदी सिंगापुर से लैंड कर पटना पहुंचती है और सारण से चुनाव लड़ने का ऐलान कर देती है, पार्टी भी उन्हें सिंबल दे देती है। वहीं जहानाबाद से सुरेंद्र यादव को टिकट दिया गया है और जहानाबाद में आशुतोष कुमार निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर चुनाव मैदान में हैं। वहीं एनडीए गठबंधन के उम्मीदवार के तौर पर चंदेश्वर चंद्रवंशी, जिन्होंने साल 2019 में 1700 वोटों से लगभग जीत दर्ज की थी, उनको फिर से एनडीए ने अपना उम्मीदवार बनाया है। यानी कि जहानाबाद में आशुतोष कुमार वर्सेस सुरेंद्र यादव और चंदेश्वर चंद्रवंशी की टक्कर होने जा रही है। वैसे चंदेश्वर चंद्रवंशी के बारे में कहा जा रहा कि ये तीसरे नंबर के उम्मीदवार हैं, यानी कि इनका स्थान तीसरे नंबर पे रहेगा। वहीं सीतामढ़ी से डॉक्टर अर्जुन राय, सॉरी सीतामढ़ी से अर्जुन राय को टिकट दिया गया है। वाल्मीकि नगर से दीपक यादव जी को टिकट दिया गया है। मधेपुरा से प्रो कुमार चंद्रजीव जी को टिकट दिया गया है। वहीं मधुबनी से अली अशरफ फातमी को और अररिया से शाहनवाज आलम को मैदान में उतारा गया है। और आप इन नामों को पढ़कर समझ गए होंगे कि आखिर RJD अपने आप को जो A2Z की पार्टी कहती है, इसने जाति विशेष पर विशेष ध्यान दिया है। वहीं राजद ने इस बार जातीय समीकरण को साधने की भरसक प्रयास किया, लेकिन साध नहीं पाई और 40% से ज़्यादा टिकट यादव उम्मीदवारों को दिया है। वहीं पार्टी ने गया से कुमार सरबजीत पासवान को, नवादा से श्रवण कुशवाहा को, जमुई संसदीय क्षेत्र से अर्चना रविदास जी को, नवादा से श्रवण कुशवाहा और पूर्णिया से बीमा भारती को टिकट दिया गया है। इनके नाम की घोषणा पहले ही की जा चुकी थी और सीट शेयरिंग से पहले ही लालू प्रसाद यादव सिंबल बांट रहे थे और इसी सिलसिले में पूर्णिया से बीमा भारती को वो सिंबल दे चुके हैं। वहीं सुपौल से चंद्रहास चौपाल जी को, औरंगाबाद से अभय कुमार कुशवाहा को, हाजीपुर से शिवचंद्र राम, हाजीपुर एक हॉट सीट है, और हाजीपुर से एनडीए गठबंधन उम्मीदवार के तौर पर चिराग पासवान चुनाव लड़ने जा रहे हैं। उन्होंने ऐलान भी कर दिया है और ये सीट रामविलास पासवान की परंपरागत सीट कही जाती है। रामविलास पासवान जब जीवित थे और लोकसभा का चुनाव लड़ते थे तो हाजीपुर सीट से लाखों वोटों से वो चुनाव में जीतते आ रहे थे और उनका नाम Guinness World Book of the World Record में भी दर्ज किया गया था, क्योंकि उन्होंने लाखों वोटों से चुनाव जीता था। उनकी टक्कर अब चिराग पासवान की टक्कर शिवचंद्र राम से होना है। वहीं मुंगेर से अनीता देवी महतो, जो कि अशोक महतो, जो कि एक आप कह सकते हैं माफिया उग्रवादी अशोक महतो को कहा जाता है और जो कि अभी-अभी जेल से निकला है, उसने चुनाव लड़ने के लिए शादी कर ली, क्योंकि अशोक महतो चुनाव नहीं लड़ सकते थे, कई सारे केस उन पर चल रहे हैं और जिस व्यक्ति को भी सजा हो जाती है वो चुनाव नहीं लड़ सकता है, जैसे कि लालू प्रसाद यादव, जैसे कि आनंद मोहन, ऐसे लोग जिनको भी कोर्ट द्वारा सजा सुनाई गई हो वैसे लोग चुनाव के लिए अयोग्य घोषित हो जाते हैं। और इसी सिलसिले में अशोक महतो अयोग्य घोषित हो गए, तब वह 60 साल की उम्र में एक 45 साल की महिला से शादी कर लेते हैं ताकि उसे चुनाव में खड़ा कराया जा सके और उनकी नई नवेली दुल्हन अनीता देवी महतो चुनावी मैदान में है। वहीं उजियारपुर से आलोक कुमार महतो चुनावी आलोक कुमार मेहता चुनावी मैदान में है और उजियारपुर से केंद्रीय केंद्रीय मंत्री जो केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय है, उनकी टक्कर आलोक कुमार मेहता से होने जा रही है। वहीं शिवहर से रितु जायसवाल को मैदान में उतारा गया है। हालांकि इससे पहले वैशाली के पूर्व सांसद रामा किशोर सिंह उर्फ रामा सिंह के चुनाव लड़ने की चर्चा थी। RJD से उन्हें टिकट मिलने की उम्मीद थी, जिनकी पत्नी महनार विधानसभा क्षेत्र से बीना देवी विधायक हैं। लालटेन छाप पर ही RJD के टिकट पर ही वह साल 2020 का चुनाव जीती थी। उनके पति रामा किशोर सिंह उर्फ रामा सिंह, जो कि बाहुबली कद्दावर नेता बताए जाते हैं, शिवहर से चुनाव लड़ना चाहते थे। हालांकि लालू प्रसाद यादव से उनकी मुलाकात भी हुई थी, लेकिन अब टिकट रितु जायसवाल को दे दिया गया है और शिवहर से एनडीए उम्मीदवार के तौर पर लवली आनंद, आनंद मोहन बाहुबली की पत्नी लवली आनंद चुनावी मैदान में है। वहीं सवर्ण कोटे से मात्र दो उम्मीदवार RJD ने उतारे हैं। पहला उम्मीदवार जो है बक्सर से सुधाकर सिंह, जो कि Bihar प्रदेश अध्यक्ष, राष्ट्रीय जनता दल के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह के बेटे हैं, पूर्व कृषि मंत्री रह चुके हैं और इनके बारे में आप लोग जरूर जानते होंगे, क्योंकि इन्होंने नीतीश कुमार से कैसी टक्कर ली थी। नीतीश कुमार को इन्होंने भिखमंगा तक करार दे दिया था। वहीं वैशाली लोकसभा क्षेत्र से विजय कुमार शुक्ला उर्फ मुन्ना शुक्ला, जो कि बाहुबली नेता कहे जाते हैं, उनको टिकट देने का काम किया गया है। अगर देखा जाए तो दो सवर्णों को टिकट दिया गया है, एक राजपूत एक भूमिहार को। उसके बाद कुशवाहा जी को टिकट दिया गया है। उसके बाद 40% जो है वो यादव समाज के लोगों को टिकट दिया गया है और दो मुसलमानों को टिकट दिया गया है। यही RJD जो है कहती है मुसलमान यादव समीकरण, तो सोचिए कि 23 सीट में से कम से कम पाँच गो मुसलमान को तो कम से कम टिकट देना चाहिए था, लेकिन इन्होंने क्या किया है वो आप सभी जानते हैं। वहीं अभी तक सिवान लोकसभा सीट से उम्मीदवार के नाम की घोषणा RJD ने नहीं की है। वहीं आपको एक चीज़ और बताते चले कि BJP ने जो अपने उम्मीदवारों के नाम की घोषणा की थी उसको भी जरा जान लीजिए, तभी आपको समझ में आ पाएगा कि RJD के उम्मीदवार की टक्कर किससे होने जा रही है। अररिया से प्रदीप सिंह को BJP ने टिकट दिया। अब हम जो आपको बताने जा रहे हैं BJP उम्मीदवारों के नाम बताने जा रहे हैं। अररिया से प्रदीप सिंह, बेगूसराय से गिरिराज सिंह, बक्सर से मिथिलेश तिवारी, मधुबनी से अशोक यादव, दरभंगा से गोपाल जी ठाकुर, मुजफ्फरपुर से राजभूषण निषाद, पटना साहिब से रविशंकर प्रसाद, पाटलिपुत्रा से रामकृपाल यादव, सारण से राजीव प्रताप रूडी, सॉरी पाटलिपुत्रा से रामकृपाल यादव की टक्कर जो है वो मीसा भारती से होने जा रही है, लालू प्रसाद यादव की बेटी से। वहीं सारण से राजीव प्रताप रूडी BJP के टिकट पर चुनावी मैदान में है और उनकी कड़ी टक्कर लालू प्रसाद यादव की छोटी बेटी रोहिणी आचार्य से होने जा रही है, जिन्होंने अपने पिता को किडनी डोनेट की थी। वहीं महाराजगंज से जनार्दन सिंह सिग्रीवाल मैदान में है, सासाराम से शिवेश राम, पश्चिमी चंपारण से संजय जायसवाल, जिनकी टक्कर मनीष कश्यप से होनी है। वहीं आरा से आर के सिंह, उजियारपुर से नित्यानंद राय, औरंगाबाद से सुशील सिंह, पूर्वी चंपारण से राधा मोहन सिंह और नवादा से विवेक ठाकुर। वहीं अगर आप जेडीयू उम्मीदवारों के नाम जानना चाहते हैं तो आपको बताते चले कि वाल्मीकि नगर से सुनील कुमार, शिवहर से लवली आनंद, सीतामढ़ी से देवेश चंद्र ठाकुर, झंझारपुर से रामप्रीत मंडल, सुपौल से दिलेश्वर कामत, कटिहार से दुलालचंद गोस्वामी, पूर्णिया से संतोष कुमार, मधेपुरा से दिनेश चंद्र यादव, गोपालगंज से आलोक कुमार सुमन, सिवान से विजय लक्ष्मी, भागलपुर से अजय कुमार मंडल, बांका से गिरधारी यादव, मुंगेर से राजीव रंजन सिंह उर्फ ललन सिंह, नालंदा से कौशलेंद्र कुमार और जहानाबाद से चंदेश्वर प्रसाद चंद्रवंशी को टिकट दिया गया है। आपकी इस मुद्दे पर क्या राय है, आप क्या सोचते हैं, अपनी प्रतिक्रिया देना जरूर दीजिएगा, क्योंकि RJD जो अपने आप को A2Z की पार्टी कहती है, लोगों को बहकाने का काम करती है, इसने किन लोगों को ज़्यादातर टिकट दिया है ये आप लोगों ने जान लिया और अपनी प्रतिक्रिया देना मत भूलें। जुड़े रहे हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत।